जय श्री कृष्णा, राधे राधे सभी को। कैसे हैं सभी? आज की जो लीला है वो बहुत ही सुंदर है और उसका क्या मतलब जो भी है ना आप लोगों के सामने है। और मैंने पहले ही कहा था कि तीन चार दिन से हम थोड़ा व्यस्त थे और जो व्यस्त थे उसमें भी बहुत बड़ी लीला हुई थी। उसके लिए अभी मेरे पास समय नहीं हो पा रहा है कि मैं बताऊँ, लेकिन आज की लीला बहुत ज़्यादा ही सुंदर है, इसलिए मैं आज की लीला ही आप सबको बता रही हूँ। उसके लिए मैंने चार दो तीन लाइंस आपके लिए बोली थी कि अगर आपको कहीं लिंक मिलेगा तो आप दीजिएगा, लेकिन खैर जो भी है वो आप सुन लीजिए। आज का ये जो स्वप्न है वो मेरी फ्रेंड को ही आया। मैंने अपनी फ्रेंड के बारे में आपको बताया था, वो एज में मुझसे छोटी है काफ़ी और मेरे साथ ही रहती है। अब मैं बता दे रही हूँ कि आज का जो स्वप्न था बहुत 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 सुंदर है, क्योंकि मैं इस लीला को बताने से पहले ही मैं बार बार यही बोल रही हूँ कि ये बहुत सुंदर स्वप्न है, बहुत सुंदर। इस स्वप्न में क्या होता ये है कि और जितने भी ये लीलाएँ प्रभु दिखाते हैं, ये मॉर्निंग का समय होता है, पौने छः बजे के करीब, साढ़े पाँच से पौने छः बजे का करीब का ये पूरा टाइम पीरियड होता है। तो आज ये होता है कि उसमें जो मेरी फ्रेंड है वो अपने रूम में है और तभी बांके बिहारी जी आते हैं। मैंने हमेशा ही बताया कि बांके बिहारी जी आते हैं और बांके बिहारी जी बोलते हैं कि चलो तुम्हें मैं वृंदावन लेके चलता हूँ। तो वो कहती है अच्छा तो रुको रुको रुको। तो वो कहती है मैं ना, वो अपने मन में सोचती है, बिहारी जी से पूछती नहीं है, आज्ञा नहीं लेती है, लेकिन अपने मन में सोचती है कि मैं अपनी दोस्त को बुला लेती हूँ, यानी कि मुझे, कि मैं दिव्या को भी ले चलती हूँ। तो वो दरवाज़ा खोलने लगती है, लेकिन दरवाज़ा खुलता नहीं है। वो बहुत कोशिश करती है। तभी वो मुड़ के ना बिहारी जी की तरफ देखती है और कहती है ये सब आप ही ने किया है ना, अब इसको खोलो। तो वो कहते हैं नहीं नहीं वहाँ मत जाओ, वहाँ बहुत अंधेरा है, तुम गिर जाओगी, वहाँ शेर है, डराते हैं। तो वो फिर भूल जाती है, उसको इतना ही ध्यान रहता है। फिर वो दूसरे कमरे में जाके अपने लिए एक कंघी ढूंढती है और पाउडर का डिब्बा ढूंढती है कि मैं पाउडर लगा लूँगी और कंघी से जो है बाल झाड़ लूँगी। लेकिन तभी वो उसको वो भी नहीं मिलता है दूसरे रूम में। तो फिर फिर वो बिहारी जी की तरफ देखती है और फिर कहती है ये आपने किया है ना। तो वो कहती है क्या सारी चीज़ें मैं ही करता हूँ? तो वो कहती है और क्या, सारी चीज़ आप ही करते हो। तो वो कहने लगी और क्या, आप तो सुंदर दिखोगे आप और मैं तो इतनी गंदी दिखूंगी। तो वो कहने लगे नहीं नहीं मैं किसी को नहीं दिखता हूँ, तुम चलो मेरे साथ, और ना ही तुम दिखोगी किसी को, मेरे साथ चलो, लो उंगली पकड़ो। तो उंगली पकड़ के वो नीचे तक जाते हैं। मैंने बताया है कि वो एक गाड़ी लेकर आते हैं और उस गाड़ी में ये बैठ जाते हैं और ये अपने आप को फिर वृंदावन में ही देखते हैं कि वृंदावन में पहुंच चुके हैं। लेकिन वृंदावन में बहुत अधिक भीड़ है, बहुत ज़्यादा।
और वो भीड़ इतनी ज़्यादा है तो ये कहती है, बाप रे, इतनी भीड़ है, कैसे जाएँगे अब हम? बताओ यहाँ पे कैसे जाएँगे? तो बिहारी जी कहते हैं, तुम क्यों परेशान हो रही हो? ये अपना ही मंदिर है, इधर कोने कोने से निकलेंगे हम। तो वो कोने कोने से जो है अंदर लेकर जाते हैं और ख़ुद स्वयं जाकर विग्रह जो है उनका, बिहारी जी का विग्रह में वो समाहित हो जाते हैं। तो जो मेरी फ्रेंड है वो डर जाती है, वो कहती है कि अरे अब मैं इनसे बात कैसे करूँगी, ये तो विग्रह में चले गए, अब मैं बात कैसे करूँगी और ये सब जो है मुझे देख लेंगे। लेकिन ये किसी को नहीं दिख रही है, वहाँ पे गोस्वामीज भी हैं, बहुत भीड़ लगी हुई है मंदिर में। तभी उस विग्रह से आवाज़ आती है, अच्छा सोना। तो ये जो सोना शब्द है मैं उसको सोना करके ही बोलती हूँ, जो नाम है उसका सोना है, और नहीं नाम उसका सोना नहीं है, बट मैंने उसका नाम सोना ही रखा हुआ है और मैं उसको सोना बोलती हूँ। बिहारी जी भी उसी आवाज़ में और उसको बोलते हैं। लेकिन जो बिहारी जी बैठे हुए हैं, वो उनका जो बैठने का जो तरीका है, उसके लिए मैं जब ये वीडियो आपको पिक मिलेगी ना, तो एक पैर के ऊपर दूसरा पैर उन्होंने रखा हुआ है और सोने का सिंहासन है, मतलब सोने का झूला कहेंगे आप, और बहुत बड़ा झूला है, उसके बीच में बिहारी जी बैठे हुए हैं, मतलब विग्रह ही है और विग्रह से आवाज़ निकल रही है। तो वो मेरी फ्रेंड को बोलते हैं, तुम झूलोगी? तो वो कहती है, नहीं नहीं मैं नहीं झूलूंगी। तभी वो विग्रह जो है खड़े हो जाते हैं और इसको बिठा देते हैं और इसमें बैठ के जो मेरी फ्रेंड है वो झूला जो है झूलने लगती है। मतलब उनको एक ही झूठा देते हैं, बस एक ही झूठे के बाद कहते हैं अब तुम उतरो, और वो फिर उतर जाती है। उसके बाद बिहारी जी बैठते हैं। तभी बिहारी जी कहते हैं, अरे आज तो तुम अपनी मैया को भूल गई हो। तो वो कह रही, अरे हाँ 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 मैं तो मैया को भूल गई। तो बिहारी जी कहते हैं, अच्छा अच्छा ठीक है मैया को बुलाओ। तो बोले कि अच्छा मैं बुलाती हूँ। तो बोले ऐसे नहीं, गाना गा के बुलाओ। तो मेरी फ्रेंड गाना गाती है, जो मैंने आज सुबह जो लाइंस आपको दी थी वो गाती है कि राधे वृंदावन, राधे झूलन पधारो श्री वृंदावन में। ये पंक्ति मेरी फ्रेंड गाती है और तभी बिहारी जी कहते हैं, नहीं नहीं ऐसे नहीं गाना है, ऐसे गाओ, तभी राधा जी आएंगी। बोले कैसे? ऐसे गाओ, श्री जी झूलन पधारो श्री वृंदावन में। तभी वहाँ पे राधा रानी जो है प्रकट हो जाती हैं और झूले पे बैठ जाती हैं। राधा रानी ने दोनों पैर साइड कट में मतलब लगाए हुए हैं और जहाँ पे मेरी फ्रेंड को उनके चरणों के दर्शन होते हैं, बहुत ही सुंदर। उन बता उसने जो बताया मैं वही आपको आज व्याख्या कर रही हूँ, क्योंकि ये स्वप्न उसने देखा है और बहुत सुंदर स्वप्न है ये कि उनके पैर इतने लाल हैं कि महावर भी फीकी है, इतने उनके स्वयं के पैर लाल हैं, सुर्ख हैं।
और वो इतनी नाजुक हैं और उसमें इसने राधा रानी और बांके बिहारी जी को झूठा दिया है, झूला झुलाया है। और ये इतना सुंदर स्वप्न जो है आज का था और सुबह उठकर उसने ये बताया। तो ये सत्य है कि मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि इस घर में, जिस घर में मैं रहती हूँ, मेरी फ्रेंड मेरे साथ ही रहती है, मेरे बच्चे, कि स्वयं प्रभु इस घर में आते हैं और इतनी सुंदर लीला जो है वो हमारे समक्ष रखते हैं। और हर लीला का एक उद्देश्य होता है, एक कोई ना कोई सीख होती है। इसमें भी बहुत बड़ी सीख है जो बहुत सारे लोग समझ ही गए होंगे। मैं भी इस चीज़ से समझती हूँ। इसमें एक और ज्ञात ये है कि प्रभु हर किसी से प्रेम करते हैं। देखिए, मैंने पहले ही कहा कि कुछ लीलाएँ ऐसी होती हैं जिनको हम सबको नहीं बता सकते हैं। उनमें से कुछ लीलाएँ इतनी अद्वितीय हैं कि अगर मैं यूट्यूब पे उनको बता दूँगी तो लोग आश्चर्यचकित हो जाएँगे और सोच भी नहीं सकते कि ऐसा हो सकता है। और जो हुआ है लेकिन वो बताई नहीं जाएँगी क्योंकि उसके लिए पूर्ण मनाही है और उसके लिए स्वयं प्रभु ने मना किया है। तो हम सिर्फ वही लीलाएँ आपको बताते हैं जो प्रभु चाहते हैं कि आप तक पहुँचे। इसमें प्रभु ने आज पीताम्बर धारण किया हुआ है, बहुत सारे डायमंड्स लगे हुए हैं। उन्होंने जो कमरबंद पहनी है वो बहुत ही सुंदर मोतियों से और डायमंड से भरी हुई है। इतने सुंदर नीले और पीले वस्त्र धारण किए हैं राधा रानी और स्वयं बांके बिहारी जी ने। ये जो स्वप्न है इसका हम तो सुबह उठने के बाद हमें तो मालूम ही नहीं था, लेकिन ये हमें पता चल गया है कि जब भी राधा रानी और कृष्ण जी जिसको भी स्वप्न में दर्शन देते हैं, हमारे घर में वो घर में सबसे ज़्यादा उस दिन सफाई स्टार्ट हो जाती है। हम लोग सुबह उठते ही सबसे पहले सफाई में लग गए, पता नहीं क्या हो जाता है दिमाग में, ये सत्य है। उसके बाद हमने पूरी सफाई कर दी और प्रभु यहाँ दर्शन देकर हमें ये बताते हैं कि ये जीवन कितना सुंदर है। प्रभु हर किसी के साथ है। आप सब तक भी ये जो लीलाएं जा रही हैं, ये स्वप्न लीलाएं हैं, आप तक पहुंच रही हैं। प्रभु चाहते हैं तभी पहुंच रही हैं। अगर प्रभु की आज्ञा ना होती तो हम बताने लायक क्या, हम तो समर्थ भी ना होते। मैं उसका ज़रिया हूँ, मेरी दोस्त उसकी ज़रिया है, मेरी बेटी ज़रिया है। हम सभी, मैं नहीं जानती कि इस घर का क्या है, प्रभु का हमसे क्या है, कौन से जीवन का, कौन से जन्म का क्या प्रारब्ध है, मैं कुछ नहीं जानती। इसमें भी जो भी सीख है आप सबको जो समझ आए वो बताइएगा। मैं तो बस इतना ही रखती हूँ, लेकिन हम तो इतने से ही बेहद खुश हैं क्योंकि इसी से हमारा जीवन बेहद सुंदर हो गया है, बहुत बहुत सुंदर। राधे राधे।